दोस्तों लेकर चलता हूँ आपको रामडिला की दोसो साल से प्रानी चली आ रही विश्वर प्रसिद्ध रामडिला की ओर आज तारीक 23 दिन सोमवार के दिन आज रावट दहन होगा आज लंका मैदान पर मैं आ चुका हूँ और यहीं पर रावट दहन कुछी छड़ में होन दोस्ते कि देख सकते हैं मेरे सामने यह लालटेन जो कि पैराशूट भी बोलसक्ते हैं आप और दोस्तों इसी को देखते हूं पर आवड में अगनी लगा दिजाएगी है कि अगनी लग चुकी है दोस्तों और भारी सी भारी संक्यार यहां लोग उपस्तित हुए हैं और हर हर महादेव की नारे जैकारे लगे जा रहे हैं दोस्तों और बहुत ही बड़ा यहां पर मैदान है और यहां हर साल की तरह इस साल भी बहुत लोगी कठा हुए हैं दोस्तों समय भी हो रहा है दस करीब और दोस्तों आज ही के दिन यहां पर रावड दहन हो रहा है हर साल भी यहीं पर होता है दोस्तों यहां पर राम नुरी के राजा भी उपस्ती थे दोस्तों फिलाल राजा उस साइड है मैं दिखा नहीं पाऊंगा आपको और थोड़ा अंधेरे का टाइम है दोस्तों तो फिर आज के लिए बस इतना ही देख स रहांगा अभी 50% रावड जल चुके हैं बाकी जो बचे हैं वो भी धिर धिर जलते जाएंगे तब तक आपको पटाको का दिरिश्चे दिखाता हूं और इधर रावड जल रहा हैं बहुत ही जोर से जो जो आग की लपट है वो हमारे बहुत करीब तक आ रहे हैं यहां भी को डे बाई डे हर नएने ब्लॉग में दिखाते रहूंगा तो देखिये जैसा की रावड करीब करीब 50-70% जली चुका है जो थोड़ा बहुत है वो भी जलते ही रहेगा और मैं दिखाते रहा हूं आपको लगातार और यह रहा दिरिश्च आग की जो लपटे हैं वो की खुशी से उठा रहे हैं और कभी आपको मौका मिले तो एक बार जरूर बनारस के राम नगर में घूमने आएगा दोस्तों एक महने यह पूरी राम लिला चलती है और हर दिन कुछ न कुछ आपको नया और कुछ न कुछ आपको अच्छे से अच्छा देखने को मिलेगा और जो आनंद इसमें है वो आनंद कहीं और नहीं दोस्तों एक तरह से आप समझ जाएए कि जो चीज़ आप टीवी पे देखते हैं वह साच्छा ता आपको सामने देखने को मिलेगा और यहीं यहां कि खुबी है जो यह विश्व प्रसिद्ध है और 200 सालों से चलती आ रह आपक जली चुका है और अब इसके आगे में कंटिन्यू करूंगा नेक्स्ट वीडियो में तो अभी के लिए बस इतना ही आप लास्ट तक वीडियो देखिए और चैनल को सस्क्राइब लाइक करना नहीं भूलेगा दोस्तों चलिए तुम्हें चलता हूं हर हर महादेव हर महादेव